स्वतंतता सेनानी एनी बिसंट की आज़ जयन्ती है एनी बिसंट का जन्म एक अक्टूबर 1847 को लंदन में हुआ था 1893 को मदरास के अडियार के सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए भारत आई 1898 में वारानसी में सेंट्रल हिंदू कॉलिज की स्थापना की 1914 में पहले विश्वयुद्ध के दौरान सापताहिक समाचार अख़बार कॉमन विल निकाला 1914 में मदरास स्टांडर्ड को खरीद कर उसे न्यू इंडिया का नाम दिया एनी बिसंट 1917 में भारती राश्वय कॉम्ग्रिस की पहली महिला अध्यक्ष बने देश में पहली सामाजिक बुराईयों कुदूर करने के लिए ब्रेदर्स ओफ सर्विस संस्था बनाई एनी बिसंट ने थियोसोफी पर करीब 220 पुस्तके और लेख लिखे भारती राजनीती पर लगभग 77 पुस्तके लिखी 20 सितंबर 1937 को एनी बिसंट का निधन हो गया